भूतकाल से सीखते हुए वर्तमान में जियें और भविश्य की आशा करना ही शिक्षा है। हमने स्कूल में जो सीखा है वह सब भूलने के बाद जो याद रहता है वही शिक्षा है। ज्यान का निवेश सर्वोत्तम भुगतान करता है। मुझ में कोई विशिष्ट प्रतिभा नहीं है। मुझे केवल जुनून की हद तक उठसुपता है। इस दुनिया में किसी के साथ खुद की तुलना मत करो यदि आप ऐसा करते हैं तो आप खुद का अपमान कर रहे हैं। शिक्षा जीवन की तयारी नहीं है। शिक्षा ही जीवन है। शिक्षा भविश्य के लिए पासपोर्ट है जो आज इसके लिए तयारी करते हैं। यह एक शिक्षित दिमाग का लक्षन है जो एक विचार को स्विकार किये बिना भी उससे मनोरंजन करने में सक्षम है। आप हमेशा एक छात रहें। कभी मास्टर नहीं है आपको आगे चलते रहना होगा। शिक्षा सज्जनता को शुरू करती है लेकिन पढ़ाई अच्छी कमपनी और दिखावा उसे खत्म कर देता है। किसी भी प्रकार का भाय और अधूरी इच्छा ही हमारी दुखों का कारण है। आप तभी तक सीख सकते हैं जब तक आप खुद को एक छात्र मान पाते हैं क्योंकि कुछ सीखने के लिए जुकना पड़ता है। शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसे आप दुनिया को बदलने के लिए उप्योग कर सकते हैं। भगवान सिर्फ उनही की सहायता करता है जो लोग खुद अपनी सहायता स्वयं करते हैं। जिस दिन आपके सामने कोई समस्या ना आये उस दिन आप यकीन कर सकते हैं कि आप गलत रास्ते पर जा रहे हैं। इस बात से फर्क नहीं पड़ता तुम कितनी कलती करते हो या कितनी धीरे बढ़ रहे हो उन लोगों से बहुत आगे हो जो कोशिश ही नहीं करते। अपने जीवन का लक्ष निर्धारित करो और सभी दूसरे विचार को अपने दिमाग से निकाल दो यही सफलता की पूजी है। शिक्षा जीवन में सफलता की कुझी है और शिक्षक अपने छात्रों के जीवन पर स्थाई प्रभाव डालते हैं जिससे वह अपने जीवन में सफल होते हैं। जो लोग सोच ना जानते हैं उन्हीं किसी सिखाने वाले की जरूरत नहीं होती। अगर तुम अपनी जिन्दगी अपने तरीके से नहीं जीओगे तो लोग अपने तरीके तुम पर लाथ देंगे वर्टिकल बार। तुम कभी नहीं जीत सकते जब तक तुम शुरू नहीं करते। शिक्षा का कार्य गहराई से और गंभीर रूप से सोचना सीखना है। बुद्ध्यमक्ता के साथ चरित्र यही सच्ची शिक्षा का लक्ष है। हमने स्कूल में जो सीखा है वह सब भूनने के बाद जो याद रहता है वही शिक्षा है। ज्यान का निवेश भुगतान करता है। ज्यान हॊफता है souvent YOUुगताश झाल का निवेश टॉक्षा